दोस्तों, आप लोगों में से कई लोगों के मन में कभी ना कभी एक सवाल जरूर आया होगा कि गाड़ियों का जो Side Indicator होता है या पार्किंग लाइट होता है वो फ्लैश कैसे करता है या ब्लिंक कैसे करता है, आखिर उसके पीछे कौन सा ऐसा सर्किट होता है, आखिर उसके पीछे कौन सा ऐसा साइंस होता है जो काम करता है, जो इन लाइट्स को ब्लिंक करवाता है। बहुत ही जबरदस्त ये वीडियो रहने वाली है। साथ में जो सर्किट उसमें इस्तेमाल होता है उसे कनेक्शन करना भी आपको बता दूंगा और कैसे काम करता है थोड़ा सा आपको समझाऊंगा जरूर। तो यहां पर ये रहा वो सर्किट जो इन लाइट्स को फ्लैश करवाने का या ब्लिंक करवाने का काम करता है। इसको flasher कहा जाता है। ये flasher 12 वोल्ट से ऑपरेट होता है जो कि हमारे गाड़ियों पे लगाया जाता है। इस flasher के अंदर एक रिले होती है जो ऑन ऑफ ऑन ऑफ करवाती है इस बल्ब को। इस flasher का इस्तेमाल आप 12 वोल्ट के सर्किट पे किसी भी चीज को ऑन ऑफ करवाने के लिए कर सकते हैं। जी हाँ, जरूरी नहीं कि आप एक बल्ब ही लगाएं, तो इस flasher को आप कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पार्किंग लाइट के लिए ऐसा ही दूसरा flasher इस्तेमाल होता है, लेकिन वो भी flasher ही होता है। तो आज मैं इसके आपको कनेक्शन बताऊंगा। पहले आपको इसकी वर्किंग एक बार दिखा देता हूं कि किस तरीके से काम कर रहा है। इसके अंदर एक रिले होती है। आप में से किसी के मन में जरूर ये सवाल आएगा, अगर आया हो तो प्लीज कमेंट में बताना कि हाँ आपके मन में ये सवाल जरूर आया है। चलिए इस तरीके से, और इसके कनेक्शन कैसे होते हैं ये आपको अभी मैं डायग्राम के साथ में समझा दूंगा। ये देखिए, और इस तरीके से कुछ कट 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 सा इसके अंदर होता है, और जो इसके अंदर कट कट हो रहा है वो रिले ही होती है जो कि वर्क करती है। कट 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 कट। मैंने रिले की वर्किंग आपको एक वीडियो में समझाई है। अगर आप रिले की वर्किंग देखना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर पहले तो इसके मैं कनेक्शन आपको समझा देता हूं, कनेक्शन कैसे करने होते हैं। और इसमें भी भाई प्लस का एक टर्मिनल होता है, आप गलत जगह इसको अगर कनेक्ट करते हैं तो ये काम नहीं करेगा। तो इसके टर्मिनल को आप जरूर समझ के कनेक्शन करिएगा। और हाँ, जो Side Indicator में buzzer लगाया जाता है ना, पीप पीप वाला, काफी लोग buzzer लगाना पसंद करते हैं कि इंडिकेट जब आपकी लाइट जले तो उस वक्त buzzer भी वर्क करे। तो buzzer के भी कनेक्शन आपको समझा दूंगा कि आप इस इसके कनेक्शन, या अगर आपकी ये लाइट ब्लिंक्स नहीं नहीं करती हैं, फ्लैश नहीं करती हैं, तो एक इसको जोड़कर आप फ्लैशिंग करवा सकते हैं। साथ ही इंडिकेटर आप घर पे ही, जो उसका buzzer होता है वो घर पे ही ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास buzzer है तो। चलिए पहले इसके मैं आपको कनेक्शन समझा देता हूं। ये जो flasher है उसको एक सिंपल तरीके से भाई सर्किट में जोड़ा जाता है। ये flasher हमेशा सीरीज में लगता है, ये flasher हमेशा सीरीज में लगता है। ये flasher में दो पिन है, टू पिन flasher इसको बोलते हैं, और पार्किंग वाली लाइट में आपके ज्यादा पिन होते हैं। और ये आपका बल्ब है, ये बल्ब है, और यहां पर इसके जो कनेक्शन होते हैं, और ये बैटरी समझ लीजिए, बैटरी समझ लीजिए, प्लस माइनस। और यहाँ पर जो flasher इसमें लगाया गया है, इसमें जो कनेक्शन होते हैं, चलिए इसको माइनस मानते हैं और इसको प्लस मानते हैं, और इसको हम प्लस मान लेते हैं इसका, और इसका ही माइनस मान लेते हैं, या इसका जो आ, ये इनपुट टर्मिनल मान लेते हैं, इसको आउटपुट टर्मिनल मान लेते हैं। जो इसके कनेक्शन होते हैं इसको आप प्लस मान लीजिए, ठीक है, ये प्लस है और ये माइनस है, तो इसके कनेक्शन कुछ इस तरीके से होते हैं। और यहाँ से ये बल्ब में ऐड हो जाएगा और बल्ब की एक वायर इसके साथ में ऐड हो जाएगी। बाद में बाकी कनेक्शन इसके इस तरीके से सीरीज में होते हैं। बाकी जो स्विच वगैरह होता है वो आपका हैंडल पे ऐड हो जाता है। पूरी बाइक का चित्र तो नहीं बनाऊंगा, लेकिन ये बता दूंगा कि हाँ, इसको हमेशा सीरीज में कनेक्ट किया जाता है। इसको डायरेक्टली आप पैरेलल पे नहीं जोड़ सकते हैं, इसको आपने सीरीज पे जोड़ना होगा। बल्ब के सीरीज में ही इसको जोड़ा जाता है। अगर आप को मैं डायरेक्ट flasher आपको चला के दिखाऊं तो देखिए, डायरेक्ट अगर आपको flasher चला के दिखाऊं तो flasher इस तरीके से वर्क करता है। देखिए अगर हम डायरेक्ट इसमें 12 वोल्ट देके आपको दिखाऊंगा तो ये वर्क फिर भी करेगा इस तरीके से। शायद आपको उसके अंदर से cut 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 sound सुनाई दे रहा होगा। तो बिल्कुल ऐसे ही ये काम करता है। और जो आपके buzzer होता है, जो buzzer अगर ऐड करना चाहते हैं तो buzzer का जो पॉजिटिव टर्मिनल होगा आपको यहाँ पर ऐड करना है। देखिए सपोज कीजिए ये buzzer आप इसमें ऐड करना चाहते हैं, buzzer की एक वायर आप इस पे ऐड करेंगे और दूसरी वायर को इस पे ऐड कर देंगे, यानी कि flasher के ही कनेक्टर के साथ में आपको buzzer के कनेक्शन कर लेने हैं सीरीज में। तो इसकी दो पिन के साथ में सीरीज में ही आपके buzzer के कनेक्शन होंगे, तब जाके भी आपका buzzer आसानी से काम करेगा। ज़्यादा कोई भी वायरिंग नहीं छेड़नी है, इसी के साथ में buzzer कनेक्ट कर दीजिए सीरीज में। और ये जो flasher होता है वो लेफ्ट राइट दोनों को ही कंट्रोल करता है। तो ऐसा नहीं कि लेफ्ट के लिए अलग flasher लगता है, राइट के लिए अलग flasher लगता है। लेफ्ट और राइट को यही flasher वर्क करवाता है। बस यहाँ पर टर्न करने के लिए हमने आ, ये जो स्विच होता है बाइक का, उसको इस तरीके से अगर इधर को कर देंगे तो हमारा लेफ्ट की लाइट जलती है, यानी कि राइट या लेफ्ट जो भी आप माने, और उधर को करते हैं तो बाकी स्विच का खेल होता है लेफ्ट राइट को करने का। बस इसका काम है लाइट्स को फ्लैश करवाना। बड़ा सिंपल सा इसका वायरिंग होता है। इसके अंदर एक रिले होती है। हाँ, अगर आप चाहते हैं कि मैं इसको तोड़ के इसके अंदर का पूरा सर्किट दिखाऊं तो भाई ये एक वर्किंग वाला flasher है और इसको तोड़ दूंगा तो ये बिल्कुल भी काम नहीं करेगा, मेरा नुकसान हो जाएगा। हाँ, अगर आप चाहते हैं तो इस वीडियो को आप है ना पूरा देखें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और अगर आप आप में से कम से कम अगर 50 लोगों की कमेंट्स आती है कि इसको तोड़ के दिखाऊं उसके अंदर सर्किट और पूरी वर्किंग इसकी डिटेल से समझाऊं, तो भाई 50 कमेंट कम से कम लोगों की होनी चाहिए। और यहाँ पर ये जो प्लस है इसका टर्मिनल ये है, तब जाके ये काम करता है। और इसको हम इस तरीके से कनेक्ट करेंगे और ये वाली पिन हम यहाँ से अटैच करेंगे सीरीज में, तब जाके काम करेगा। और अगर हम गलती से इसमें नेगेटिव दे देते हैं और फिर जाके हम इसके साथ में सीरीज के फिर से उल्टा कनेक्शन कर लेंगे तो वर्क नहीं करेगा। तो इसमें पॉजिटिव मिलना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। तो पिन का भी आप ध्यान रखें, पॉजिटिव किसमें देनी है। पॉजिटिव आपकी ये वाली पिन होती है नीचे वाली, और ये आउटपुट, इसको पॉजिटिव कहें या इनपुट कहें तो इसमें हमेशा पॉजिटिव देनी ही पड़ेगी, गलत उल्टे कनेक्शन से काम नहीं करेगा। तो ये होता है भाई flasher का काम। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर लेना, और अगर चाहते हैं मैं इसको खोल के दिखाऊं तो प्लीज़ पचास कमेंट आपकी तरफ से होने ज़रूरी है। Thank you.